तो आज के इस वीडियो में हम लोग फिर से बात करेंगे गेजेस के कुछ टाइप्स के बारे में। तो इसके पहले वीडियो में मैंने कुछ गेजेस के बारे में बताया था और आज भी मैं कुछ और गेज जो बाकी है उसके बारे में बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा पहला गेज है एंगल गेज। तो एंगल गेज का यूज़ हम लोग कहाँ करते हैं? तो एंगल गेज का जो यूज़ है हम लोग कोण को नापने के लिए करते हैं। जॉब के कोनों को नापने के लिए एंगल गेज का यूज़ किया जाता है। देख सकते हैं इस एंगल गेज के डिफरेंट पत्तियों में देख सकते हैं कि एक से 45 डिग्री की कोण मापी गई है, ठीक है। अलग अलग पत्तियों में अलग अलग एंगल नापा गया, जैसे 45 डिग्री, 35 डिग्री, किसी में 25 डिग्री, किसी में 18 डिग्री, अलग अलग कोण एंगल दिए हुए हैं। तो इस तरह इसके पत्तियों के सहारे हम लोग जॉब के कोनों को माप सकते हैं, ठीक है। तो एंगल गेज का यूज़ हम लोग कहाँ करेंगे? कोनों को मापने के लिए यूज़ करेंगे। तो जैसे कि इस फिगर में देख सकते हैं कि अलग अलग कोण के जॉब्स दिए हुए हैं, तो इन जॉब्स के कोनों को मापने के लिए हम लोग एंगल गेज का यूज़ करेंगे, ठीक है। अगला जो गेज है उसे हम लोग सेंटर गेज बोलते हैं। तो सेंटर गेज जो ये जो देख सकते हैं कि स्टेनलेस स्टील से बनाई जाती है, ठीक है। और इसकी जो आगे का भाग देख रहे हैं, जो पॉइंट एंगल है उसको 60 डिग्री में ग्राइंड किया हुआ रहता है, 60 डिग्री का कोण बना हुआ रहता है, ठीक है। तो इसका यूज़ हम लोग कहाँ पे करेंगे? तो सेंटर गेज का यूज़ बेसिकली हम लोग कटिंग टूल के लिए करते हैं। तो लेथ मशीन में जो कटिंग टूल लगी हुई होती है उस कटिंग टूल को सेंट्रलाइज्ड करने के लिए, अपने केंद्र बिंदु पर मिलाने के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं। तो देख सकते हैं कि फिगर में एक कटिंग टूल है और कटिंग टूल को सेंट्रलाइज किया जा रहा है अपने केंद्र बिंदु पर, ठीक है। इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, सेंटर गेज का यूज़ करेंगे और उसके सेंटर पॉइंट को मिलाएंगे, ठीक है। तो सेंटर पॉइंट का यूज़ कहाँ, सेंटर गेज का यूज़ कहाँ होता है आप लोगों ने जान लिया। तो इसके बाद जो अगला गेज है उसको उसको हम लोग प्लेन रिंग गेज के नाम से जानते हैं। तो प्लेन रिंग गेज इसका नाम क्यों है? क्योंकि ये पूरे प्लेन होती है, ना तो इसके अंदर कुछ कटिंग की हुई होती है ना इसके बाहर, ठीक है। इसका यूज़ हम लोग कहाँ पर करेंगे? इसका यूज़ उस जगह पे किया जाता है जैसे वृत्ताकार जॉब होते हैं, वो जॉब कितने एम एम में बनी हुई है, जैसे देख सकते हैं इस फिगर में। तो हम लोग उस ring gauge को डालकर हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। तो इसका यूज हम लोग वृत्ताकार जॉब को मापने के लिए कर सकते हैं, ठीक है। अगला जो गेज है वो टेपर रिंग गेज है। तो टेपर रिंग गेज देख सकते हैं कि इसका जो आगे का भाग है वो शंकु आकार, यानी देख सकते हैं कि लोहे की बाल्टियाँ जो होती है तो बाल्टियाँ के जैसा इसका आकार किया हुआ रहता है, शंकु आकार का होता है, ठीक है। टेपर, इसीलिए इसको टेपर रिंग गेज के नाम से बोला जाता है। तो अलग अलग प्रकार के अलग अलग साइज के टेपर रिंग गेज होते हैं, जैसे कि इस फिगर में दिया हुआ है, इमेज में दिया हुआ है, ठीक है। अगला जो गेज है वो है।
Thread ring gauge, तो थ्रेड ring gauge इसे क्यों बोला जाता है? क्योंकि इसके अंदर के भाग में थ्रेड किए हुए होते हैं, चूड़ियाँ कटी हुई होती है, ठीक है। इसके अंदर के भाग में चूड़ियाँ कटी हुई है, देख सकते हैं कि इस इमेज में दिया हुआ है। तो इसका यूज हम लोग कहाँ करेंगे? तो इसका यूज उस जगह पे किया जाता है जैसे कि किसी भी प्रकार के बोल्ट्स हो गए या फिर जॉब में हम लोग जब थ्रेडिंग करते हैं उसके ऊपर चूड़ियाँ काटते हैं, देख सकते हैं इस फिगर में, तो वो चूड़ियाँ कितनी फाइन थ्रेड कटी हुई है उसको चेक करने के लिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं। अगर उन चूड़ियों के ऊपर रुखड़ापन या फिर स्क्रैप है तो हम लोग इसमें डालकर उसको घुमाने से वो जो कटिंग एंगल है वो पूरा फ्री साइज हो जाता है और आराम से हम लोग किसी भी जगह नट बोल्ट में उसका उपयोग कर सकते हैं, जैसे कि इस फिगर में दिया हुआ है, ठीक है। अगली जो गेज है वो उसे बोलते हैं हम लोग लिमिट snap gauge. तो लिमिट snap gauge के देख सकते हैं इसमें जो लाल तरह का बॉर्डर दिख रहा है उसको हम लोग नो गो बोलेंगे और इसके ऑपोजिट डायरेक्शन को हम लोग गो साइड बोलेंगे, ठीक है। इसमें देख सकते हैं कि फिगर में अलग अलग तरह की लिमिट snap gauge दी हुई है। लिमिट snap gauge देखिए दो तरह के होते हैं, जैसे एडजस्टेबल लिमिट snap gauge जिसके एक जो सिरा होता है वो एडजस्ट कर सकते हैं अलग अलग जॉब्स के साइज के मुताबिक, ठीक है। तो जितने भी अलग अलग प्रकार के जॉब्स होंगे उसको हम लोग इस पर रख कर हम लोग एडजस्ट करके उसका माप सकते हैं। देख सकते हैं पहले बताया कि जिसमें मार्क रेड किया हुआ उसको नॉट गो और इधर नीचे वाले को गो साइड बोला जाता है। तो इस फिगर में देख सकते हैं कि एक गोल आकृति के जॉब को एडजस्ट किया गया गया, ठीक है। इसी तरह से हम लोग snap gauge का यूज़ कर सकते हैं अलग अलग जॉब पर, ठीक है। अगला जो गेज है उसे ड्रिल एंगल गेज बोलते हैं। तो ड्रिल एंगल गेज का हम लोग कहाँ करते हैं? तो ड्रिल एंगल गेज का उपयोग हम लोग ड्रिल बिट पर करते हैं, ठीक है। तो ड्रिल बिट देख सकते हैं कि इस फिगर में ड्रिल बिट दिए हुए जिसके अलग अलग कोण दिया हुआ है, जैसे 118 डिग्री, 130 डिग्री, 140 डिग्री, अलग अलग ड्रिल एंगल की जो पॉइंट है उसको अलग अलग तरीके से ग्राइंड किया गया है, ठीक है। इस फिगर में जैसे आप लोग देख सकते हैं तीन तरह के ड्रिल बिट दिया हुआ है। तो इसको देख सकते हैं इस तरह से हम लोग ड्रिल एंगल गेज के द्वारा हम लोग ड्रिल बिट को मापते हैं कि उसके जो सेंटर पॉइंट है उसका जो आगे के पॉइंट है वो सही रूप से ग्राइंड किया हुआ है कि नहीं। इस तरह से हम लोग इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होंगी। तो मिलते हैं हम लोग इसके अगले भाग में, और भी कुछ Gauges बचे हुए हैं, मैं इसके अगले वीडियो में आपको और भी Gauges के बारे में बताऊंगा। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लासेस में और भी Gauges के साथ, ठीक है। जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thank you.